आयुर्वेदा बेस्ट क्यों है आपको पता है? वो इसीलिए क्योंकि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। आपने बड़े बूढ़े लोगों से सुना भी होगा कि जो अंग्रेजी दवाएं होती हैं इनका बहुत साइड इफेक्ट होता है, इसीलिए वो लोग नेचुरल चीज़ों का यूज़ करते थे। और आपने देखा था पहले के ज़माने के लोगों के बाल कितने अच्छे हुआ करते थे, काले घने लहराते हुए बाल होते थे। वो लोग कोई मार्केट का शैम्पू, मार्केट का तेल, हेयर सीरम, हेयर टॉनिक, ये तो नाम ही नहीं सुने थे वो लोग, लेकिन उन लोगों के बाल कितने अच्छे हुआ करते थे। मार्केट में जो आप एड्स देखते हैं ना, एडवर्टाइजमेंट देखते हैं कि हीरोइन लोगों के बाल इतने खूबसूरत हो गए शैम्पू, कंडीशनर, हेयर सीरम लगाने से। एक्चुअली उन लोगों के बाल वैसे नहीं होते हैं, बहुत थोड़े से होते हैं, एकदम पतले से होते हैं। वो लोग विग और पता नहीं क्या क्या लगा के अपने बालों को वैसा बनाते हैं जब एडवर्टाइजमेंट करते हैं। जब वो लोग बाहर होते हैं, किसी फिल्म की शूटिंग वगैरह नहीं कर रहे होते या फिर कोई प्रमोशंस में नहीं गए होते हैं, जब सिंपली वो लोग एयरपोर्ट पे जाते हैं तो आपने देखा होगा उन लोगों के बाल एकदम थोड़े थोड़े होते हैं। अगर आप सिर्फ नेचुरल चीज़ों का यूज़ करते हैं, स्पेशली अगर आप आयुर्वेदा को फॉलो करते हैं ना, तो आपके बाल लंबे समय तक घने भी रहते हैं, काले भी रहते हैं। अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं बहुत सारे, या फिर आप चाहते हैं कि आपके बाल बहुत लंबे समय तक काले बने रहें, जल्दी सफ़ेद ना हो, तो आज की वीडियो आपके लिए है। प्रॉपर आयुर्वेदिक हेयर केयर मैं शेयर करने वाली हूँ, जिसकी मदद से आप अपने प्रीमेच्योर व्हाइट हेयर्स को रिवर्स कर सकते हैं, अपने बालों को लंबे समय तक काला बना के रख सकते हैं। आपके बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे अगर आपने आज की वीडियो को फॉलो कर लिया प्रॉपरली तो। अच्छा, मैंने बहुत सारी आयुर्वेदिक हर्ब्स का नाम तो आप लोगों को बताया ही है, बहुत सारी रेमेडीज शेयर करती हूँ, उनमें आपने बहुत सारी आयुर्वेदिक हर्ब्स भी देखी होंगी। आप इस आयुर्वेदिक हर्ब का नाम जानते हैं अगर, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। नमस्कार, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी हेयर, स्किन और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आप फॉलो करेंगे तो रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा, लेकिन जैसे मैं बताती हूँ उसी तरीके से फॉलो करना है। बहुत सारे लोग सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन करते हैं, तो मैं जो कंप्लीट वीडियो होती है external application with internal care, तो अगर आप सेम तरीके से फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरीके की बहुत सारी वीडियो देखने में अगर आपको इंटरेस्ट है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और हाँ, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है ना तो लाइक किया करिए। बहुत सारे लोग देखते हैं ऐसे ही चले जाते हैं, लाइक नहीं करते। आपका लाइक आपका ओपिनियन होता है, ये बिना लाइक किए मत जाया करिए। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
आयुर्वेदा के हिसाब से कॉपर के ग्लास में पानी पीना बहुत ज़्यादा गुणकारी माना गया है। तो आपको क्या करना है कि कॉपर का एक बर्तन लेना है, ग्लास ले लीजिए, इसमें पानी डालिए और रात भर ऐसे ही ढक के पानी इसी ग्लास में छोड़ दीजिए। देखिए, कॉपर के बर्तन में पानी पीना बहुत अच्छा होता है, लेकिन आपको डेली नहीं पीना चाहिए। हफ्ते में दो बार पी लीजिए, बहुत है इतना। इससे क्या होता है कि आपको सफिशिएंट कॉपर मिल जाता है, साथ ही साथ कॉपर के बर्तन में जो पानी आप भिगोते हैं उसमें anti bacterial, anti inflammatory property होती है। बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं इसके अंदर, जो आपके इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करने का काम करते हैं। उसके साथ साथ आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं ये। एंटीऑक्सीडेंट का मतलब है ये कि आपके बाल लंबे समय तक काले बने रहने वाले हैं, जल्दी आपके बाल सफ़ेद नहीं होने वाले। तो आपको क्या करना है, जब आप मॉर्निंग में सो के उठते हैं तो आपको एक ग्लास पानी पी लेना है। लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि डेली आपको ये नहीं करना, हफ्ते में सिर्फ दो दिन करना है। अब जो नेक्स्ट चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है वो है अपनी डाइट। और अपनी डाइट में अगर आप कुछ पर्टिकुलर चीज़ों का ध्यान रखते हैं ना तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो एक मुट्ठी या फिर पंद्रह बीस ये जो रेजिन है जिसे किशमिश बोलते हैं, इसे भिगोना है और डेली खाना है। इस प्रोसेस को आपको डेली करना है। कॉपर वाला जो पानी है हफ्ते में दो दिन, ये जो चीज़ है इसे डेली फॉलो करना है। इसे ओवरनाइट भिगो के छोड़ना है। कुछ बहुत स्पेशल मैं बनाने वाली हूँ तो इसमें कई चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। अब जो नेक्स्ट चीज़ आपको ओवरनाइट भिगो के छोड़ना है ये है चना। चना हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं इसके अंदर। प्रोटीन का स्पेशली ये बहुत ही अच्छा सोर्स है। आयरन भी इसके अंदर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। कैल्शियम, जिंक, मैग्नीज, मैग्नीशियम का ये बहुत अच्छा सोर्स है। साथ ही साथ फाइबर भी इसके अंदर खूब ज़्यादा पाए जाते हैं जो हमारे गट हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं, हमारी बॉडी को क्लीन करने में हेल्प करते हैं।
तो आप
आपको क्या करना है कि काला वाला चना लेना है और इसमें आप पानी डालिए, इसे भिगो के पूरी रात भर के लिए छोड़ दीजिए। रात भर में ये अच्छे से फूल जाएगा। उसके बाद हमें इसका बनाना है बहुत ही अच्छा सा स्प्राउट। स्प्राउट को सुपर फूड की तरह कंसीडर किया जाता है क्योंकि जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट आम चने में, मतलब ऐसे सिंपल से चने में पाए जाएंगे, वो स्प्राउट होने पे कई गुना बढ़ जाते हैं। इसीलिए इसे सुपर फूड बोलते हैं क्योंकि आपको सफिशिएंट मात्रा में पोषक तत्व मिल जाते हैं स्प्राउट से और आपके बाल लंबे घने मजबूत भी होते हैं, आपकी स्किन भी ग्लोइंग होती है, आपकी जो आई है वो भी काफ़ी अच्छी रहती है, मतलब आपकी आँख की रोशनी काफ़ी अच्छे समय तक अच्छी बनी रहेगी। अभी कुछ और भी चीज़ें हैं जिन्हें हमें ओवरनाइट भिगोना है। तो, तो मैंने दस पंद्रह आलमंड भी रात भर भिगोया है। आलमंड भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आलमंड के अंदर बायोटिन, प्रोटीन, आयरन सफिशिएंट मात्रा में पाया जाता है जो हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो देखिए आप चना का जो स्प्राउट है वो हमारा बनके तैयार हो गया है। चना बहुत ही अच्छे से अंकुरित हो गया है। तो जितना मैंने चना भिगोया था सबका मैंने स्प्राउट नहीं बनाया था, जितना स्प्राउट मैंने बनाया है इतना एक बार के लिए बहुत है। स्प्राउट्स आपको डेली खाना चाहिए, एक मुट्ठी खाइए लेकिन डेली खाइए। तो अभी देखिए स्प्राउट को मैंने वॉश भी कर लिया क्योंकि काफ़ी लंबे समय तक ये भीगा रहता है तो थोड़ी सी स्मेल आ जाती है कभी कभी, तो इसे वॉश करके तब खाइए। अब देखिए ये जो हमारा आलमंड है इसे ओवरनाइट भिगोना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इसके अंदर जो एंटी न्यूट्रिएंट है वो ख़त्म हो जाए, फिर आलमंड हमारे लिए एकदम वरदान स्वरूप है क्योंकि इसके अंदर जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट है वो आसानी से हमारी बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब हो जाते हैं और तुरंत हमें बेनिफिट्स देना स्टार्ट कर देते हैं। तो आलमंड का जो छिलका है ना, इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटी न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, इसीलिए इसको छील के खाना बहुत ज़रूरी है। तो इसका मैंने छिलका उतार लिया है आलमंड का, इसको स्प्राउटेड चने में मैंने डाल दिया है। तो दस बारह आप आलमंड ले सकते हैं या फिर जितने लोगों के लिए बना रहे हैं आप, आप आपके घर में दो चार लोग होंगे तो अकेले आप नहीं खाएंगे ना, तो जितने लोगों के लिए बना रहे हैं क्वांटिटी उस हिसाब से रखिएगा आप। ये मैं दो लोगों के लिए बना रही हूँ तो ये क्वांटिटी दो लोगों के लिए है। अब देखिए ये जो हमारा ओवरनाइट सोक्ड रेजिन है, ये भी अच्छे से सोक हो चुका है, देख सकते हैं फूल गई है पूरी रेजिन। इसका जो रेजिन का पानी है ना, इसे आपको फेंकना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि रेजिन के पानी में बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट भी होते हैं और बहुत पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट भी होता है। ये हमारी बॉडी को जो टॉक्सिन्स हमारी बॉडी में हो जाते हैं उनको फ्लश आउट करता है और हमारी बॉडी में न्यूट्रिएंट के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज भी करता है। और ये जो किशमिश है ना, इसको मैंने इसी में डाल दिया चने के साथ ही। और ये जो पानी है इसका रेजिन का, इसको खाली पेट आप पी लीजिए। रेजिन का पानी बहुत सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट से भरपूर होता है, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, साथ ही साथ ये टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है। तो इसका पानी आप पी लीजिए खाली पेट। उसके बाद ये जो हमारा स्प्राउटेड चना है, इसमें आलमंड है और रेजिन है, तो इसे आप एज अ ब्रेकफास्ट कंज्यूम कर सकते हैं। बहुत ही न्यूट्रिशियस है। ये हमारे बालों का झड़ना भी रोकता है, बालों को रिग्रो करने में भी हेल्प करता है। उसके साथ साथ इसके अंदर वो सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट मौजूद हैं जो हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखने में हेल्प करते हैं। अभी वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही पावरफुल सी आयुर्वेदिक डाई। लेकिन याद रखिएगा, ये कोई केमिकल डाई नहीं है, हिना और इंडिगो नहीं है, तो इंस्टेंटली काम नहीं करेगी, विद टाइम काम करेगी। अगर आप इसको यूज़ करते रहते हैं लगातार अपने बालों में, तो आपके बाल कभी सफ़ेद ही नहीं होंगे, आपके बाल वैसे ही बहुत इंटेंस ब्लैक बने रहेंगे। आपको डाई की या फिर हिना इंडिगो की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इसे बनाने के लिए आपको लेना है कलौंजी सीड, चार चम्मच के बराबर कलौंजी सीड। कलौंजी सीड के अंदर एंटीहिस्टामाइंस होती हैं जो हमारे बालों को रिग्रो करती हैं। इसके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी होती है जो हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखने में हेल्प करती है। प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को ये ट्रीट करती है। ओमेगा फैटी एसिड्स होते हैं इसके अंदर जो हमारे बालों को जल्दी सफ़ेद नहीं होने देते। अब इसमें मैंने एक बहुत ही पावरफुल आयुर्वेदिक हर्ब डाली, ये है जटामांसी। मैंने थोड़ी सी जटामांसी डाली है। अगर आप इसका पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो दो चम्मच के बराबर, या फिर खड़ा अगर इस तरीके से यूज़ कर रहे हैं तो दो आपको लेनी है जटामांसी। जटामांसी के अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी होती है। अगर आप इसका लगातार यूज़ करते हैं तो आपके जो प्रीमेच्योर वाइट हेयर्स हैं रिवर्स भी हो जाते हैं। इतना पावरफुल है ये। ये आपके बालों को काला बनाए रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आप चाहें तो गूगल भी कर सकते हैं अपनी तसल्ली के लिए। जटामांसी स्पेशली हमारे बालों के लिए कमाल की होती है, इसीलिए इसके नाम में ही जटा है, और जटा मतलब कुछ और नहीं, बाल ही तो होता है। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है आंवला। मैंने यहाँ पे खड़ा और फ्रेश आंवला यूज़ किया है। ज़रूरी नहीं है कि आप भी फ्रेश आंवला ही यूज़ करिए, आप पाउडर आंवला या फिर ड्राई आंवला का यूज़ भी कर सकते हैं। आंवला हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, स्पेशली बालों को काला बनाए रखने में इससे बेहतर कुछ भी नहीं है। और इसके इसको अगर आप कंबाइन कर देते हैं जटामांसी के साथ तो इसके जो बेनिफिट्स हैं और बढ़ जाते हैं। तो आंवला भी आपको ज़रूर लेना है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है ये है फेनुग्रिक सीड, जो कि इस हेयर मास्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हेयर मास्क के टेक्सचर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो बेसिकली यहाँ पे जितने इंग्रेडिएंट यूज़ हो रहे हैं सबका यूज़ आपको करना ही है। कुछ ऑप्शनल है, इसमें जो कोकोनट मैंने डाला ये ऑप्शनल है, ये खस मैंने अभी डाला है जिसको वेतिवर बोलते हैं इंग्लिश में, ये भी ऑप्शनल है। तो अगर आप नहीं चाहते हैं बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट का यूज़ करना, कुछ स्किप करना चाहते हैं तो कोकोनट और वेतिवर आप स्किप कर सकते हैं। बाकी सारी चीज़ों को आपको ज़रूर यूज़ करना है, कोई भी और बाकी चीज़ें स्किप नहीं करनी आपको, ठीक है। अब इसमें आपको डालना है पानी और इसे भिगो के छोड़ दीजिए ओवरनाइट। इसमें देखिए कोकोनट डालने का पर्पज़ क्या था मैं आप लोगों को बता दूं। कोकोनट के अंदर मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारे बालों को बहुत ही इंटेंस तरीके से, बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करती हैं, जिससे कि हमारे बालों में स्प्लिट एंड की शिकायत नहीं होती। आपके बाल लंबे बने रहते हैं काफ़ी लंबे समय तक। देखिए जब आप अपने बालों का ध्यान नहीं रखते तो आपके बाल 30-35 साल तक जाते जाते बहुत सारे झड़ जाते हैं, लेकिन अगर आप अपने बालों का बहुत अच्छे से ख्याल रखते हैं तो 50 साल तक आपके बाल काले भी रहते हैं और घने भी रहते हैं। तो इन सारी चीज़ों को पानी में भिगो के लोहे के बर्तन में ओवरनाइट छोड़ देना है। नेक्स्ट मॉर्निंग आपको इन सारी चीज़ों को ग्राइंडर में डालना है। अच्छे से ग्राइंड करिएगा, बहुत ही बारीक सा इसका पेस्ट बना लीजिएगा। बहुत ही अच्छा सा कंडीशनर जैसा हेयर मास्क हमारा बन के तैयार हो जाएगा, जो हमारे बालों को एक दो नहीं बहुत सारे बेनिफिट्स देगा। तो ये हमारे बालों को बहुत लंबे समय तक काला बना के रखेगा, प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग को ट्रीट भी करेगा और रिवर्स भी करेगा। अगर आप इन रेमेडीज़ को along with healthy diet follow करना शुरू करते हैं तो देखिए आपके जितने भी प्रीमेच्योर तरीके से सफ़ेद हुए हैं बाल, समय रहते अगर आप फॉलो करेंगे तो सारे रिवर्स हो जाएंगे। अगर आप ऑलरेडी 60, 65, 50 साल के हो गए हैं तो रिवर्स नहीं होते, क्योंकि उस स्टेज में आप धीरे धीरे जो natural hair mature hair greying का प्रोसेस होता है वो स्टार्ट हो जाता है। तो इसे अच्छे से पूरे स्कैल्प में और पूरे बालों की लेंथ में लगा लीजिए। लगा के कम से कम 2 घंटे छोड़िए अच्छे से, उसके बाद नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लीजिए। देखिए आपके बाल बहुत अच्छे से कंडीशन हो जाएंगे, मॉइस्चराइज्ड हो जाएंगे। साथ ही साथ आपके बाल बहुत इंटेंस ब्लैक बने रहेंगे लंबे समय तक। मैंने अपने बालों में ये सब रिजल्ट देखा हुआ है। पहले मेरे बाल जैसे थे, अभी मैं देखती हूँ तो मेरे बाल मुझे इंटेंस ब्लैक नज़र आते हैं। तो अगर आप इन रेमेडीज़ को कंसिस्टेंटली फॉलो करते हैं मेरी तरह तो आपके बाल बहुत इंटेंस ब्लैक बने रहेंगे। बाल प्रीमेच्योर तरीके से बिल्कुल भी सफ़ेद नहीं होंगे, बुढ़ापे तक आपके बाल काले बने रहेंगे। बस इन रेमेडीज़ को जैसे मैंने बताया विद हेल्दी डाइट आपको फॉलो करना होगा।
हाल ही में मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे अपना प्रॉपर हेयर केयर शेयर किया है कि किस तरीके से मैंने अपने छोटे और पतले बालों को लंबा और घना बनाया। तो अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया है तो बिल्कुल मिस मत करिए। इसमें पर्सनल मेरा अपना एक्सपीरियंस है, इसमें एक्सटर्नल एप्लीकेशन, इंटरनल केयर दोनों ही चीज़ें हैं। तो अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। इस वीडियो को मिस कर दिया है तो अभी यहाँ पे क्लिक करिए और इस वीडियो को देख लीजिए। ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिएगा, जहाँ जहाँ आप शेयर कर सकते हैं शेयर भी कर दीजिएगा, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।